अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज जी एक ऐसा ज़बरदस्त मीठा बनाकर तैयार करते हैं जिसके लिए आपको सिर्फ तीन चीज़ें चाहिए और ना आपको चूल्हा चलाना है, ना आपको किसी इलेक्ट्रिक बीटर की ज़रूरत है। और टाइम तो आप पूछो ही ना, दस मिनट से भी कम में ये मीठा बन के तैयार हो जाता है, लेकिन इसका फ्लेवर उफ बहुत मज़े का है। क्या बाजार के महंगे महंगे चीज़ केक आप घर में ही बहुत ज़बरदस्त मीठा बनाकर तैयार कर लोगे। स्टार्ट करते हैं जी रेसिपी को। सबसे पहले हमें चाहिए एक क्रीम का पैकेट, सादी क्रीम, व्हिपिंग क्रीम भी नहीं चाहिए हमें, जिसे हमने सारे रमज़ान बनाकर तैयार किए ना फ्रूट सैलड वगैरह, वही वाली क्रीम हमें चाहिए होगी। बस ख्याल आपने ये करना है कि ये क्रीम ठंडी होनी चाहिए, ठीक है। छोटी छोटी सी टिप्स होती हैं, आपकी चीज़ ख़राब ना हो, इस वजह से मैं सबसे पहले आप लोगों से वो चीज़ें शेयर करती हूँ जो गलती आपसे हो सकती है, इसलिए आपने इस पैकेट को ठंडा करना है। अगर आप अभी अभी लेकर आए हो ना तो थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दो इसको। साथ ही इसके अंदर डाल देंगे दो टीस्पून पिसी हुई चीनी, सादी जो घर की चीनी होती है उसको ग्राइंडर के अंदर डालो, वो पिस जाएगी। तो बस वो वाले दो टीस्पून हमें चाहिए होंगे चीनी के। अगर आप कम खाना चाहते हो मीठा तो आप बेशक एक टीस्पून कर लो, नहीं तो ये परफेक्ट मीठा बैठेगा। अब किसी भी हैंड बीटर के साथ इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना है, तकरीबन एक मिनट तक के लिए आप कर लोगे, मोर देन इनफ होगा। साथ ही एक अलग बाउल के अंदर एक टीस्पून ले लेंगे इंस्टेंट कॉफ़ी का। इंस्टेंट कॉफ़ी लेनी है, मोटे वाले चंक्स नहीं लेने, ठीक है। उसके अंदर डाल देंगे हम टू टेबल स्पून भर के पानी के। अब अगर आपके पास ये वाला बीटर है तो आप इसके साथ बीट कर लो। बेसिकली हमने जस्ट इसको अच्छे से ना मिक्स कर लेना है। अगर फोक है फोक के साथ कर लो, कोई टेंशन नहीं लेनी आपने। किसी किस्म के फैंसी गैजेट की या इलेक्ट्रिक बीटर्स वगैरह की आपको ज़रूरत नहीं है। बेसिकली जस्ट हमने इसको अच्छे से मिक्स करना है कि इसकी फ्रॉथ थोड़ी सी ऊपर आ जाए। बेसिकली ये हो जाए कि हमारी जो कॉफ़ी है ना उसका फ्लेवर इन्हेंस हो जाए। अब जो क्रीम हमने बीट करके रखी हुई थी उसके अंदर हम डाल देंगे कॉफ़ी का ये वाला मिक्सचर। अब अगर आपको कॉफ़ी का तेज़ फ्लेवर अच्छा लगता है तो आप एक टीस्पून कॉफ़ी यूज़ करना, और अगर आपको कॉफ़ी का फ्लेवर इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता तो आपने हाफ टी स्पून लेना है कॉफ़ी का और उसको एक टेबल स्पून पानी के अंदर आपने अच्छे से मिक्स कर लेना। बेसिकली जो मैंने यूज़ किया आपने उस रेशो को हाफ कर लेना है अगर आपको कॉफ़ी का फ्लेवर ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। कॉफ़ी डालनी आपने मस्ट है, ठीक है, इसको स्किप नहीं करना। अच्छी तरह से इस मिक्सचर को हमने मिक्स कर लेना है ताकि कॉफ़ी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। अब जी इस पॉइंट पे चेक कर लो इसका मीठा। अगर आपको यहाँ पर लग रहा है कि कॉफ़ी थोड़ी कड़वी कड़वी इसके अंदर आ रही है तो एक टीस्पून चीनी का आप और ऐड कर लेना, नहीं तो इतना परफेक्ट मीठा होता है, ठीक है। अब जी ले लेते हैं एक पैकेट कैंडी का या कोई भी चॉकलेट बिस्किट जो आपको अच्छा लगता है आप वो यूज़ कर सकते हो। लोटस है आप वो भी यूज़ कर सकते हो। साथ ही ले लेंगे हाफ कप दूध का, ना तो ठंडा ना गर्म, सादा जिस तरह का दूध पड़ा होता है उस तरह का चाहिए होगा। एक एक करके बिस्किट को डिप करते जाएंगे और इसको सीधा सीधा करके रखते जाएंगे। बेसिकली हमने एक लेयर बनाकर तैयार करनी है। हमने इस dessert के अंदर ना तीन लेयर्स तैयार करनी है। सबसे नीचे इस तरह बिस्किट की लेयर लगा देंगे, इसको थोड़ा थोड़ा करके ना हाथ से जस्ट आप हल्का हल्का करके ऐसे प्रेशर दोगे ये टूट जाएगा आराम से। तो हमने इस dessert के अंदर तीन किस्म के टेक्सचर क्रिएट करनी है। सबसे नीचे हमें चाहिए होगा इस तरह का थोड़ा केकी केकी तरह का ना, इस वजह से हमने दूध के अंदर डिप करके सबसे नीचे लेयर लगा दी है बिस्किट्स की। इसके ऊपर हमने पोर कर देनी है अब क्रीम। क्रीम को अच्छे से इसके ऊपर पोर करेंगे, जिसमें हम इसको ठंडा करके सर्व करेंगे। बहुत ही स्मूथ वेलवेटी किस्म का इसका टेक्सचर आएगा, बहुत ही कम टाइम लगता है। और अगर आपके मेहमान आने वाले हैं और आप जल्दी जल्दी से कोई dessert बनाना चाहते हैं तो इससे बेटर ऑप्शन कोई है ही नहीं। अच्छी तरह से अब आपने क्रीम को एंड तक फैला देना है ताकि सारा कवर हो जाए अच्छे से।
अब क्या करेंगे, सबसे मज़ेदार काम, तीन से चार ले लो बिस्किट्स, इसको किसी भी शॉपिंग बैग के अंदर डालो, अच्छे से इसकी कुटाई करो। इसको बेसिकली हमने चूरा करना है, बहुत ज़्यादा फाइन चूरा नहीं बनाना हमने इसका, रफली इसका हम चूरा बना लेंगे ताकि इसके थोड़े थोड़े चंक्स भी रहें और ये थोड़ा सा ना फाइन पाउडर की शेप में भी आ जाए। अगर आप मिक्सर में कर दोगे ना तो वो बिल्कुल एक ही तरह का चूरा बन के तैयार हो जाएगा, उस तरह का हमें नहीं चाहिए, थोड़ा सा टेक्सचर चाहिए हमें इसके अंदर। जो इस तरह के क्विक डिजर्ट्स होते हैं ना, उसके अंदर सारी की सारी गेम ही इस चीज़ की होती है कि आप किस तरह से टेक्सचर्स क्रिएट करते हो। अब अगर आप इस dessert के अंदर गौर से देखोगे तो सबसे नीचे आपको स्मूथ बिस्किट्स की लेयर मिलेगी जो कि थोड़ी देर के बाद केक के टेक्सचर में चेंज हो जाएगी। उसके ऊपर आपको मिलेगी क्रीम जो कि होगी बहुत स्मूथ वेलवेटी किस्म की। उसके ऊपर आप डाल दोगे ये चूरा जो कि होगा थोड़ा सा चंक्स के अंदर और ये थोड़ा सा क्रिस्पी सा मुंह के अंदर आएगा। हाफ हाफ करके बिस्किट्स को इस तरह से डेकोरेट कर देंगे। मेन शर्त यही है कि आपने इस dessert को सही सही वाला ना ठंडा करके सर्व करना है। जितना ठंडा आप करके इसको सर्व करोगे ये उतना ही ज़्यादा मज़े का लगेगा। शक्ल चेक करो आप, माशाल्लाह से कितनी प्यारी आई है। किसी भी महंगे dessert को टक्कर देने वाला dessert हमने घर में 10 मिनट के अंदर बना के तैयार किया है। और ये वाले ingredients I am sure सबके घर में पड़े ही होते हैं और बहुत एक्सपेंसिव ingredients भी नहीं है इसके अंदर। बेसिकली सिर्फ तीन ingredients हैं इसके मेन, जिसके अंदर है बिस्किट, क्रीम और कॉफ़ी। चेक करो आप इसकी शक्ल कितना स्मूथली कट हो रहा है और इसकी जो आप टेक्सचर्स देखोगे ना आगे आपको मज़ा आ जाएगा। आपने मेरे कहने के ऊपर इस dessert को एक दफ़ा ज़रूर बनाना और अपने रिव्यूज़ मेरे साथ शेयर करने हैं। बहुत ही कमाल, बहुत ही मज़ेदार dessert बनता है। ये थी जी आज की बहुत मज़ेदार रेसिपी। मैं उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मस्त लाइक कर दें, कोई भी प्यारा सा कमेंट छोड़ दें, कुछ पूछना है तो पूछ लें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।